सो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। आज की वीडियो में मैं आपको क्वेश्चन बैंक की इंपॉर्टेंस बताने जा रहा हूँ। अभी न्यूज़पेपर में न्यूज़ आई हुई है, न्यूज़पेपर की जो कटिंग है वो अभी मैं आपको अटैच कर दूंगा। और मैं आपको देखिए न्यूज़ पढ़ के तो नहीं बताऊंगा, मैं आपको पूरी न्यूज़ टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगा अगर आपको पूरी पढ़नी है। और मेरी मानिए तो उसको एक बार पूरी पढ़ी, क्योंकि वीडियो में अगर मैं आपको पूरी पढ़ के बताऊंगा वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। और मैं सोच रहा हूँ कि ये एक शॉर्ट वीडियो ही रखते हैं, थोड़ा सा ओवरव्यू मैं आपको न्यूज़ के बारे में दे देता हूँ। क्वेश्चन बैंक आप सभी को पता है Mpboard की तरफ से जारी कर दी गई है, विमर्श पोर्टल पर जारी कर दी गई है। Mpboard की तरफ से ऑफिशियली क्वेश्चन बैंक जारी नहीं की जाती है, विमर्श पोर्टल पर ही की जाती हैं। और जो विमर्श पोर्टल है वो भी Mpboard की न्यूज़ वगैरह दे सकता है। तो इनडायरेक्ट हम ये कह सकते हैं कि Mpboard की तरफ से जो क्वेश्चन बैंक है वो जारी की जाती हैं। अब देखिए न्यूज़ में क्या बताया गया है, जो बच्चे ऐसे होते हैं जो सी और डी ग्रेड के होते हैं उन बच्चों की तैयारी अब क्वेश्चन बैंक से करवाई जाएगी। जो गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं वहाँ पर जो टीचर्स हैं वो ये देखेंगे कि किस बच्चे को किस तरीके की तैयारी की ज़रूरत है। उस न्यूज़ में ये तक दिया गया है कि बुक्स वगैरह ओपन नहीं करेंगे, सिर्फ क्वेश्चन बैंक ओपन करेंगे, उसी में से बच्चों की जो तैयारी है वो करवाई जाएगी। कब से ये स्टार्ट हो रहा है तो 8 दिसंबर के बाद से जैसे ही आपके अर्धवार्षिक खत्म होंगे उसके बाद ये सारी चीज़ें आपकी स्टार्ट हो जाएंगी। अब बात करें क्वेश्चन बैंक की, तो हिंदी में मैंने आपको पूरे टेलीग्राम पे पोस्ट कर रखी है, जितने भी सब्जेक्ट की आई है। इंग्लिश में अभी हमारा काम हो रहा है उसके ऊपर, तो थोड़ा सा टाइम कंज्यूम होगा कन्वर्ट करने में, वो सब मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, वो कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बस ये बता रहा हूँ कि क्वेश्चन बैंक की इंपॉर्टेंस को आप समझिए। न्यूज़ में भी यही बताया गया है कि जो टीचर्स वगैरह हैं वो भी बच्चों को इसी के अकॉर्डिंग पढ़ाने की तैयारी कर रहे हैं। और न्यूज़ में साइड में ये भी बताया गया था कि जो आपकी क्वेश्चन बैंक है वो पूरी ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग बनाई गई हैं, तो काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि आपको पता है Mpboard का जो एग्जाम पैटर्न है वो इस बार चेंज हो गया है। 20% की आपके प्रोजेक्ट फाइल्स होनी है।
तो स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी को पता है कि सीबीएसई बोर्ड के टर्म वन के एग्जामिनेशन में सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स आने हैं और सीबीएसई को देख के Mpboard ने भी जो ऑब्जेक्टिव की संख्या है वो बढ़ा दी है। तो यहाँ पे आपको परेशान नहीं होना है, आपको FILO App डाउनलोड करना है, ऐप को ओपन करके आपको प्रैक्टिस सेक्शन में जाना है, वहाँ पे आपको मॉक टेस्ट देने का मौका दिया जाएगा। यहाँ पे आपको टाइम लिमिट भी दी जाएगी और यहाँ पे आपको इंस्टेंट रिजल्ट भी बताया जाएगा, जिससे कि आप आपकी जो मिस्टेक्स हैं वो आप ढूंढ पाओगे। और इस ऐप का मैं आपको एक शानदार फीचर बता देता हूँ, अगर आपके मन में कोई भी डाउट आता है, किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट आता है, तो आपको इस क्वेश्चन का फोटो इस ऐप पे पोस्ट करना है। कोई भी ट्यूटर विद इन 60 सेकंड आएगा और आपको वो क्वेश्चन समझाएगा। तो काफ़ी अच्छा ऐप है ये। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, वहाँ से आप ऐप को डाउनलोड कर पाओगे।
80 मार्क्स का आपका पेपर होगा, तो आपको दिक्कतें नहीं आएंगी। क्वेश्चन बैंक के थ्रू आपको एक आइडिया ज़रूर से हो जाएगा कि आपको जो पेपर है वो किस तरीके का आएगा। तो देखिए न्यूज़ के थ्रू हम यही समझ सकते हैं कि क्वेश्चन बैंक इंपॉर्टेंट है। और अगर आप परसेंटेज की बात करेंगे कितना परसेंट आपका पेपर आता है, तो मैं आपको बताऊं क्वेश्चन बैंक में जो क्वेश्चन होते हैं वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर होते हैं, और जो आपके Mpboard के क्वेश्चन पेपर आते हैं वो ज़्यादातर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में से ही आते हैं। तो क्वेश्चन बैंक में भी अगर वही है तो क्वेश्चन बैंक से आप ऐसा मानिए 70 से 75% तक आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो आ जाएगा। अगर आप सिर्फ क्वेश्चन बैंक करेंगे तो आप पास आराम से हो जाओगे, बट अगर आपको अच्छे परसेंटेज गेन करने हैं तो आपको बाकी चीज़ें भी पढ़नी पड़ेंगी, जैसे कि हो गई आपकी एनसीईआरटी, परीक्षा बोध, परीक्षा अध्ययन से ऑब्जेक्टिव आपको करने हैं, तो यहाँ पे आपको थोड़ी मेहनत और करनी पड़ेगी, बट अगर आपको सिर्फ पास होना है तो आप क्वेश्चन बैंक आराम से कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। और देखिए ये जो क्वेश्चन बैंक है वो नाइन्थ से ट्वेल्थ तक की, तो यहाँ पे अगर आप देखें कि इतने ज़्यादा बच्चे बताए गए हैं, इतने बच्चे तो Mpboard में ही नहीं है, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये टेंथ और ट्वेल्थ के हैं। तो इस चीज़ से आप ये मत समझिए कि Mpboard में इतने बच्चे ही नहीं है। तो इस वीडियो में इतना ही। किसी तरह का कोई डाउट आता है तो मुझे इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट डीएम करके पूछ सकते हैं। बाकी आप सब्सक्राइब बटन ज़रूर से दबा के रखिए, नोटिफिकेशन आइकन ज़रूर से ऑन करके रखिए, जिससे कि Mpboard की सारी अपडेट्स आप तक पहुँच जाएँ।